तो हेलो फ्रेंड्स, आ गए मैं एक और न्यू वीडियो के साथ। तो आज का ये वाला वीडियो ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप आने वाले नेक्स्ट सीजन में रैंक पुश करना चाहते हो तो ये वीडियो जरूर से देखो। तो अगर आपको याद होगा तो मैंने अपने सेकंड चैनल पे एक वीडियो डाला था, how to booyah with ten plus kills, ऐसा कुछ करके एक वीडियो डाला था। ये उस वीडियो का पार्ट टू होने वाला है। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो जाके एक बार चेक कर लेना, एक बार जरूर से देख लेना। उस वीडियो का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, या फिर आप डायरेक्ट उस वाले चैनल पे जाके रिसेंट वाला वीडियो वॉच कर सकते हो। उस वाले वीडियो में मैंने यही चीज बताया था कि कैसे आप हर एक गेम में आठ से दस किल निकाल सकते हो। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि आप चाहे जितना मर्जी किल कर लो, लेकिन टॉप टेन में आने के बाद आपका गेम प्ले अलग हो जाना चाहिए। टॉप टेन का गेम प्ले अलग होता है, ये चीज मैंने आपको बताया था। तो वही चीज आज की इस वाले वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि टॉप टेन आने के बाद किस तरह से खेलना चाहिए जो आपका हर एक Game Booyah हो सके। क्योंकि मैक्सिमम लोग यही गलती करते हैं, टॉप टेन तक तो वो आ जाते हैं जैसे भी करके, कैंपिंग वगैरह सर्वाइव वगैरह करके टॉप टेन तक तो लेके आ जाते हैं, लेकिन टॉप टेन में आने के बाद वो लोग बुया नहीं कर पाते। तो यही चीज आपको मैं आज बताने वाला हूँ। खुद गलती करके भी बीच बीच में मैं आपको बताऊंगा कि ये गलती आपको नहीं करना चाहिए, ताकि आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर से देखना। तो फिर चलो मैं सीधा आपको गेम में लेके चलता हूँ। ओके, तो चलो फाइनली अपना पहला टॉप टेन का गेम प्ले तो स्टार्ट हो चुका है। अब यहाँ पे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको इस वीडियो की स्पॉन्सर के बारे में बताना चाहता हूँ। कैसे हो दोस्तों? देखो अभी के टाइम पे सबको पता है कि ऑनलाइन गेमिंग का मार्केट कितनी स्पीड से बढ़ रहा है, और जो लोग सोचते थे कि गेम्स खेल के सिर्फ टाइम पास होता है, वो लोग भी आज इससे बम्पर कमाई कर रहे हैं। इस मिलियन डॉलर गेमिंग मार्केट में आप भी डेली के अच्छे खासे इनकम कर सकते हो। If you choose Khelo Star as your gaming partner. Khelo Star है इंडिया के most trusted and hundred percent secure gaming site. ये सर्टिफाइड तो है ही, साथ ही यहाँ ऑफर्स और प्राइस मनी मार्केट में कोई दूसरा ऑफर नहीं कर रहा है। जैसे कि यहाँ रजिस्टर करते ही आपको मिलता है पांच फ्री स्पिन, ये बिल्कुल फ्री है और आप बिना कोई डिपॉजिट किए इन फ्री स्पिन पर जीत सकते हो आईफोन, वन प्लस जैसे फोन और कैश पॉइंट्स। इसके अलावा हंड्रेड परसेंट का welcome bonus up to one lakh rupees. इस बोनस का यूज करो to play thousand plus games जैसे एविएटर, बिंगो और स्लॉट, साथ ही ट्वेंटी फाइव प्लस स्पोर्ट्स जैसे क्रिकेट, फुटबॉल, बास्केटबॉल एंड और भी कई सारे। और यहाँ तो लाइव क्रिकेट मैच भी इंजॉय कर सकते हो। यहाँ पे रजिस्टर करना फ्री एंड इजी है। बस W W dot Khelo star dot com पे जाओ, अपना नाम और नंबर डालकर रजिस्टर करो और फ्री बोनस के साथ अपना विनिंग स्टार्ट करो। बाकी लिंक आपको पिन कमेंट में मिल जाएगा। ओके, तो चलो अभी अपने गेम पे वापस आ जाते हैं। इस टाइम पे मेरे किल देखोगे तो सात किल मैंने ऑलरेडी कर रखे हैं और टॉप टेन के अंदर भी आ चुका हूँ। अब इस टाइम पे मैं जोन के बाहर में फाइट कर रहा था भाई। अब उधर से मैं गाड़ी लेके सीधा जोन के अंदर में आ गया। इधर बीच में इसलिए नहीं उतरा क्योंकि वो ओपन का एरिया है, मतलब कि आपको एक परमानेंट कवर में रहना है लास्ट वाले जोन पे। अब इस वाले घर में एक बंदा था तो इसको मैं रिस्क लेके फाइट तो कर लिया। अब इसको, इस वाले बंदे को काफी इजिली मैंने फिनिश भी कर दिया। अब ये वाला पार्ट मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ। अगर आप किसी बंदे से फाइट करना ही नहीं चाहते तो एकदम जोन के किनारे किनारे में रह के खेलो। लेकिन ये वाला जो ऑप्शन मैं बता रहा हूँ ना, ये उतना सेफ नहीं रहता है, क्योंकि जोन कहीं भी लास्ट वाला जोन बन जाएगा तो सामने वाला बंदा आपको जोन में नहीं आने देगा। तो एक चीज हमेशा ध्यान में रखना कि जोन लास्ट वाले जो जोन रहेगा ना उसमें थोड़ा सा आप किनारे पे रहना। जैसा कि इस टाइम पे देखो मैं एकदम किनारे पे हूँ जोन के। अब यहाँ पे देखोगे तो सीढ़ियों पे मैंने एक लैंड माइन लगा दिया है। उसके बाद मैं आराम से फाइट कर रहा हूँ, वो भी बस लॉन्ग रेंज में मैं बंदों को मारने का ट्राई कर रहा हूँ। एक चीज आप हमेशा ध्यान में रख के खेलना कि टॉप टेन आने के बाद आपको कभी भी किसी बंदे पे रस नहीं करना है। अभी फॉर एग्जाम्पल इस वाले बंदे को ही देख लो, ये दोनों आपस में शॉर्ट रेंज में फाइट कर रहे थे, कोई ना कोई बंदा तो उस पर रस किया होगा ना। काफी इजीली मैं उन पे थर्ड पार्टी कर दिया। तो सेम टू सेम यही चीज आपके साथ भी हो सकता है। अगर आप किसी बंदे पे शॉर्ट रेंज में फाइट करने के लिए जाओगे तो मतलब कोई ना कोई बंदा थर्ड पार्टी कर ही लेगा भाई आपके ऊपर। किस्मत अच्छा रहेगा तो आप बच जाओगे, वाल वगैरह सही टाइम पे लगा लोगे तो। लेकिन जस्ट आप फाइट किए रहोगे तो एक गोली कहीं से भी एक आध गोली के बचे रहोगे तो एक दो गोली कोई बंदा आपको मारेगा तो तुरंत से आप फिनिश हो जाओगे। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि टॉप टेन में आने के बाद कभी भी किसी बंदे पे रस मत करना या फिर शॉर्ट रेंज फाइट को ज्यादातर इग्नोर ही करना। लॉन्ग रेंज में जितना चाहे मर्जी मारो भाई, लॉन्ग रेंज में थर्ड पार्टी होने का बहुत कम चांस रहता है। जैसा कि इस टाइम पे देखोगे तो मैं हर तरफ किसी भी बंदे पे मैं फायर कर दे रहा हूँ, लेकिन मैं लॉन्ग रेंज में फाइट ले रहा हूँ। अब इस टाइम पे एक बात और जान लो, मैं लॉन्ग रेंज से फाइट करो तो बोल रहा हूँ, लेकिन तब की स्थिति में करो जब आपके पास एक परमानेंट कवर हो, तभी तो आप लॉन्ग रेंज में फाइट करो लास्ट वाले जोन पे, नहीं तो शांति से बैठे रहो, बाकी बंदे का मरने का वेट करो, जो एक दो बंदे बचे रहेंगे उनको मार के फिर Booyah करो। अब ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अगर आपके पास एक परमानेंट कवर नहीं रहेगा ना तो फिर लास्ट वाले जोन में बंदे जो है वाल तोड़ने का ट्राई करते काफी ज्यादा, तो फिर आपका वाल टिकेगा नहीं, एंटी मटेरियल लॉन्चर वगैरह पड़ेगा या फिर दो तीन बंदे एक साथ आपके ऊपर फोकस कर लेंगे और आपका वाल तोड़ के काफी इजीली आपको फिनिश कर देंगे। या फिर लोग जो है वो गाड़ी लेके भी घूमते हैं तो उस गाड़ी वाले बंदे से तो आप बच जाओगे, लेकिन आपका वाल नहीं बच पाएगा। तो उस स्थिति में उस टाइम पे वाल भी नहीं लगता है जब गाड़ी पास में रहता है तो। तो ये चीज हमेशा ध्यान में रख के खेलना लास्ट वाले जोन में। अब एग्जाम्पल के तौर पे इसी बंदे को देख लो, मतलब इसका कितना ज्यादा वाल मैंने वेस्ट किया यार, मतलब बहुत ज्यादा वाल मैंने इसका तोड़ दिया, उसके बाद भी ये वाल लगाया जा रहा था, इसके बाद बहुत ज्यादा वाल था इसलिए, नहीं तो अगर लगाते लगाते कई बंदे के पास एक दो ही वाल रहता, इतना ज्यादा लगा देते। तो उस स्थिति में देखो अभी इस बंदे को मैं काफी इजीली फिनिश कर दिया रहता अगर इसके पास और वाल नहीं रहता तो। तो अगर आपने एक चीज नोटिस किया होगा ना, तो जिस घर में मैं था उस घर से मैं जब तक कि उधर से जोन नहीं आया तब तक मैं उधर से निकला नहीं किल के चक्कर में। तो यही चीज आपको भी करना है, किल के चक्कर में कभी भी जोन को छोड़ के लास्ट वाले जोन में मत जाना यार, नहीं तो फिर थर्ड पार्टी होने का चांस रहता है। अब यहाँ पे लास्ट वाले जो बंदे बचे रहेंगे ना उन पे जितना मर्जी आपके पास नेड है सबको फेंक देना। और मैं तो ऐसे ही फेंक फेंक रहा हूँ क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा नेड है, बाकी आप कुक करके अच्छे से नेड फेंकोगे ना तो काफ़ी इजीली बंदे जो है फिनिश हो जाते हैं, जैसा कि इस टाइम पे देख लो। अब इस वाले बंदे को तो मैं बस परेशान कर करके ही काफ़ी इजीली इसको मैं फिनिश करके Booyah ले लिया, वो भी ग्यारह किल के साथ। अब अगर आप इस स्ट्रेटेजी का यूज करके खेलोगे ना तो काफ़ी इजीली किसी भी प्रो बंदे को भी मार दोगे। अब सामने वाले बंदे ने मेरे को एक वन टेप भी मारा था भाई, उसके बाद भी मैंने उसको काफ़ी इजीली बिना फाइट किए ही जीत लिया इस वाले गेम को।
तो इस वाले ट्रिक का मैं हमेशा यूज़ करता हूँ लास्ट वाले बंदे को फिनिश करने के लिए। मतलब बिना फाइट करे ही फाइट को आप जीत सकते हो। अगर आपके पास नेट वगैरह जितना चाहे रिसोर्सेज है वो सब का आप यूज़ करो, उसके बाद फिर गन पे आओ अगर वो चीज़ से काम नहीं बनता है तो। तो अभी हम बात कर लेते हैं इस वाले मैच की। अब इसमें देखोगे तो मैंने तीन किल ऑलरेडी कर रखे थे, अब इसको मिला के मेरे चार किल हो गए। अब इस टाइम पे मैं जोन के एकदम किनारे किनारे पे जोन के बाहर से आने वाले बंदे से फाइट कर रहा था। इतने में एक साथ ही एक और बंदा आ गया थर्ड पार्टी करने के लिए। जैसे ही मतलब एक बंदे को फिनिश किया तो अब इस टाइम पे मैं पेक भी कर लिया था, उसके बाद भी ये पता नहीं कैसे मतलब ऊपर से जंप करके आ गया। अब ऐसे सिचुएशन पे आपको पैनिक नहीं करना है, मतलब फायर करना है भाई। अब देखो यार इस टाइम पे एक बात आप जान लो कि अगर आप सोलो में रैंक पुश कर रहे हो ना तो आपको डरना नहीं चाहिए भाई, क्योंकि अगर आप डरोगे किसी भी बंदे से ना या फिर गेम खेलने से डरोगे, मेरा माइनस लग जाएगा इस चीज से डरोगे, तो आप मान के चलो कि आप सोलो में रैंक पुश नहीं कर सकते। 90% चांस है कि आप सामने वाले बंदे से पिट जाओगे अगर डर के खेलोगे तो। अब ना सोलो रैंक खेलने में एक मीथ टाइप का है भाई कि सोलो में अगर आप रैंक पुश कर रहे हो तो आपको काफी ज्यादा प्रो होना चाहिए। मतलब ये चीज मेरे को समझ में नहीं आता। अगर आप सोलो में रैंक पुश कर रहे हो ना तो थोड़ा बहुत आपको फायर पावर चाहिए और सबसे ज्यादा जो चाहिए वो है पेशेंस लेवल और आपका स्ट्रेटेजी चाहिए। अगर आपके पास ये दोनों चीजें है ना, मतलब कि एक परफेक्ट स्ट्रेटेजी है सोलो में रैंक पुश करने का और एक है बहुत ज्यादा पेशेंस अगर आपके अंदर, तो आप काफी इजीली सोलो में रैंक पुश कर सकते हो। मेरे को ही देख लो भाई, मेरे को उतना अच्छे से खेलना नहीं आता, इवन मेरे को अच्छे से वाल भी लगाना नहीं आता स्पीड से, मतलब सच बताऊं तो मैं सच बता रहा हूँ, और ना ही मेरे को उतना ज्यादा हेडशॉट मारना आता है, बॉडी वॉडी से मैं बंदों को मारता हूँ। लेकिन इसके बाद भी मैं काफी इजीली सोलो में रैंक पुश कर लेता हूँ। इवन मैं ग्रैंड मास्टर रीजन भी चला जाता हूँ, वो भी सोलो में ही खेल के। ये सब फालतू चीजें अपने दिमाग से निकाल दो कि मेरा गेम प्ले एकदम गॉड लेवल होना चाहिए, मेरे को एकदम रेड रेड मारना आना चाहिए तब जाके मैं सोलो में रैंक पुश कर लूंगा, ऐसा कुछ नहीं है भाई। मैंने जो जो चीज बताया अगर आपके में वो सब चीज है तो काफी इजीली आप सोलो में रैंक पुश कर सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट है कि आपके पास बहुत ज्यादा पेशेंस लेवल होना चाहिए। अब इस वाले गेम को देखोगे ना तो स्टार्टिंग में मेरे बस ओनली तीन किल थे भाई, मतलब पूरा मैच मैंने सर्वाइव करते करते गुजार दिया, बस तीन ही किल किया था। लेकिन इस टाइम पे देखोगे तो इसी जगह पे अगले एक या फिर डेढ़ मिनट के अंदर अंदर ही मैंने चार किल निकाल लिया और अभी देखोगे तो मेरे टोटल सात किल हो चुके हैं। अब इस टाइम पे ना आप लोग एक चीज जरूर से नोटिस करना, मतलब पिछले वाला क्लिप अगर आपने देखा होगा, ये वाला क्लिप देख लो, आने वाला क्लिप भी देख लेना, उसमें एक चीज आपको कॉमन बात मिलेगा, मैं टॉप टेन में आने के बाद काफी इजीली तीन से चार किल निकाल लेता हूँ। अब देखो यार बताने को तो बहुत कुछ है, मतलब बहुत ज्यादा कुछ है भाई, मतलब इतना दिनों को मेरा सोलो का एक्सपीरियंस आपको एक वीडियो में बता दूं ये इम्पॉसिबल है यार, बता ही नहीं सकता मैं ना ही ये तो फिर कई घंटों का वीडियो बन जाएगा, धीरे धीरे कवर करेंगे, बाकी कोई नहीं। फिलहाल आप एक चीज में नोटिस करो, मैं बस जोन के एक किनारे किनारे में ही रह के खेल रहा हूँ। कभी भी आप सेंटर में जाके किसी भी बंदे से फाइट मत करना, नहीं तो एक दो बंदे से फाइट करोगे, उसके बाद थर्ड पार्टी आपका मतलब कंफर्म है यार, होगा ही होगा। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ हमेशा जोन के किनारे किनारे में रह के खेलो, मतलब जोन के साथ साथ जाओ। अब ऐसे खेलोगे तो होगा क्या, मैं आपको बताता हूँ। देखो कोई बंदा आपको दिखेगा तो उसको आप काफी इजीली थर्ड पार्टी करके मार सकते हो। जैसा कि इस वाले बंदे को ही देख लो, काफी इजीली इसको मैंने फिनिश कर दिया। अगर वही मैं सेंटर पे रह के इस वाले बंदे पे फायर करता ना तो चारों तरफ से मेरे पे फायर आ सकता था, जैसे ही किसी बंदे को मेरा लोकेशन पता चलता तो। अब इस टाइम पे ना मैं आप लोगों के साथ एक और सीक्रेट ट्रिक शेयर करता हूं अपना, जो मैं टॉप टेन में आने के बाद तीन से चार किल कैसे निकाल लेता हूं, इस चीज के ऊपर थोड़ा बात करते। देखो अगर आप नोटिस करोगे तो मैं बस किनारे किनारे पे रह के खेल रहा हूँ, जो भी बंदा दिख रहा है उस पर मैं फायर कर रहा हूँ और उसको काफी इजीली मैं फिनिश कर दे रहा हूँ, क्योंकि मेरा लॉन्ग रेंज में फायर पावर काफी ज्यादा अच्छा है। मतलब मैं काफी इजीली बंदों को फिनिश कर देता हूँ लॉन्ग रेंज में, और बस इसी के वजह से मैं टॉप टेन में आने के बाद काफी इजीली तीन से चार किल निकाल लेता हूँ, क्योंकि मैं लॉन्ग रेंज में फाइट करता हूँ, कोई भी बंदा दिख रहा है उस पर मैं फायर कर रहा हूँ, क्योंकि मेरे को पता है कि पीछे से मेरे पे थर्ड पार्टी तो होगा नहीं, क्योंकि पीछे जोन है, आगे आगे से हो सकता है, लेफ्ट राइट से हो सकता है, तो इस चीज से मैं काफी इजीली बच सकता हूँ। लेकिन अगर आप नोटिस करोगे ना, जब भी गेम खेलते हो, जब भी कोई बंदा आपके ऊपर पीछे से फायर करेगा ना, तो बहुत ज्यादा कम चांस है कि आप उस बंदे से बच पाओगे। मतलब जाहिर सी बात है भाई, आप एक बार खुद दिमाग लगा के देखो, जैसे कि किसी भी बंदे पे आप सामने फायर कर रहे हो स्कोप ऑन करके, और कोई भी उसी टाइम पे पीछे से आप पे फायर कर देगा, तो आप एकदम से अपने पीछे में ग्लू वाल नहीं लगा सकते हो। मतलब जितना स्पीड से आप आगे में लगा सकते हो उतना स्पीड से आप पीछे में नहीं लगा सकते, वो भी जब स्कोप ऑन करके फायर करते रहोगे सामने के साइड पे। तो अब इसी चीज से आपको एक बात और मैं आपको बताता हूँ कि आपका थर्ड पार्टी नहीं होगा, क्योंकि आप एकदम जोन के किनारे पे रह के खेलोगे, कोई भी बंदा आप पे लेफ्ट राइट और सामने से फायर करेगा, उस सिचुएशन पे आप काफी इजीली लेफ्ट राइट या फिर सामने में ग्लू वाल लगा सकते हो और आप थर्ड पार्टी से बच सकते हो। अब इस वाले गेम को ही देख लो, अगर आपने नोटिस किया होगा तो स्टार्टिंग में मेरा तीन किल था, लेकिन टॉप टेन में आने के बाद अभी देखोगे तो मेरा नौ किल के साथ Booyah हुआ है, मतलब कि छह किल निकाल लिया भाई मैं, पांच या फिर छह किल निकाल लिया मेरे ख्याल से। अब इस वाले गेम में मेरे को काफी इजीली नौ किल के साथ Booyah तो मिला ही मिला, साथ में मेरे को अच्छा खासा प्लस भी मिला, मतलब थर्टी वन का प्लस मिला। तो बात कर लेते हैं हम इस वाले गेम के। अब इस वाले गेम में मैं आपको बताऊंगा जो मैक्सिमम लोग यही गलती करते हैं जिसकी वजह से उनका Booyah नहीं होता। अब वो खुद गलती मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से लोग जो है वो खेलते हैं। अब इस टाइम पे देखोगे तो मैं गाड़ी लेके अच्छा खासा जोन में जा रहा था, मेरे को जोन में जाना चाहिए, लेकिन मैं यहाँ पे एक बंदे के चक्कर में देखोगे तो गाड़ी रोक के उससे मैं फाइट कर रहा हूँ। अब इवन उस पर मैं गाड़ी लेके अभी रश भी करने वाला हूँ। मतलब इस तरीके से आपको कभी भी नहीं खेलना है, सबसे पहले तो आपको जोन में जाना चाहिए। अब ऐसा भी नहीं है कि मेरा जीरो किल है, मैंने ऑलरेडी किल कर रखे हैं, लेकिन अगर आपका जीरो भी किल रहेगा ना फिर भी आपको Booyah पे फोकस करना चाहिए। टॉप टेन में आने के बाद अगर आपको Booyah चाहिए तो कभी भी किसी बंदे से उलझना नहीं चाहिए। मतलब एक चीज मैंने पिछले वाले क्लिप में शायद बताया था कि आपको किसी भी बंदे पे टॉप टेन आने के बाद रश नहीं करना चाहिए। अब इस तरीके से खेलोगे तो आपका फिफ्टी फिफ्टी चांस है, मतलब आप सामने वाले बंदे को मार भी दोगे या फिर उसके हाथों मर भी जाओगे, लेकिन ज़्यादा किल करने का आखिर फ़ायदा है तो है क्या, ये बात आप मेरे को बताओ। चाहे आप दो किल करके Booyah करो, थोड़ा बहुत प्लस में अंतर रहेगा वो बात अलग है, लेकिन भाई Booyah तो मिस नहीं होगा ना। अब अगर आप इस तरीके से टॉप टेन में आने के बाद खेलोगे तो सिचुएशन जो है क्रिटिकल होता जाता है, मतलब आपके मरने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं। अब इस टाइम पे देखोगे तो मेरे पास गाड़ी तो है, इसको मैं लेके जा सकता हूँ जोन में, लेकिन अगर वही मान के चलो कोई बंदा ही मेरा गाड़ी तोड़ देगा और मैं जोन के बाहर में हूँ तब कैसे करोगे भाई? ऐसे सिचुएशन पे जोन का अलग डैमेज पड़ेगा, प्लस सामने वाला बंदा अलग आपको मारेगा। अब इस टाइम पे चलो मैं आपको एक और अच्छा चीज दिखाता हूँ। मान के चलो उस टाइम पे मैं डायरेक्ट गाड़ी लेके जोन में आ जा रहा था, तो वो लोग जो जोन के बाहर में थे उनको तो जोन में आना ही था ना भाई, तो जोन में जब वो लोग आएंगे तब उनको आप काफी इजीली जोन के अंदर से मार सकते हो। जैसा कि इस टाइम पे चलो आपको मैं दिखाता हूँ, अगर कोई बंदा जोन के बाहर से आएगा तो इस टाइम पे देखोगे तो मैं जोन में आके काफी इजीली गेट कीप कर रहा हूँ जो जोन के बाहर से बंदे आ रहे हैं उनपे। अब एक बंदे को मैं काफ़ी इजीली फिनिश कर दिया, वो बंदा गलती किया जोन के आने का वेट किया, जबकि आपको जोन के चलने से पहले आपको जोन में निकल जाना है, तब जाके आप बच सकते हो। अब यहाँ पे देखोगे तो उसी तरीके से मेरे को काफ़ी इजीली दो किल मिल चुके हैं। अब इस टाइम पे जस्ट एक और चीज़ आप सोच के देखो, मान के चलो एज्यूम करो आप अभी अभी जो बंदे दो बंदे को मैंने मारा, मैं उनके जगह पे हूँ और वो लोग मेरे जगह पे है, तो वो लोग भी मेरे को काफ़ी इजीली फिनिश कर सकते हैं क्योंकि मैं जोन के बाहर में हूँ, मेरे को जोन का भी डैमेज पड़ रहा है, प्लस अगर वाल लगा के मैं मेडिकेट करने जाऊंगा तो जोन आगे निकल जाएगा, जोन का भी डैमेज पड़ेगा, प्लस वो सामने वाला बंदा भी मारेगा, तब जाके काफ़ी इजीली आप जोन के बाहर वाले बंदे को फिनिश कर सकते हो या फिर कोई भी बंदा आपको भी फिनिश कर सकता है। तो सबसे पहले टॉप टेन में आने के बाद जोन कवर करो, फाइट वगैरह सब चीज़ को साइड में रखो। अब इस टाइम पे चलो एक चीज़ और मैं आपको करके दिखाता हूँ। मैक्सिमम लोग ये गलती करेंगे पोर्टल का यूज़ करके किसी भी बंदे पे लास्ट वाले जोन पे मतलब रश कर देंगे, जबकि किल की जरूरत नहीं है भाई। टॉप अभी भी मेरे को छोड़कर तीन बंदे बचे हुए, फिर भी मैं एक बंदे पे पोर्टल लगा के रश करने के लिए आ गया। ऐसा गलती आपको कभी भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि होता है ना अगर आपके पास पोर्टल रहेगा तो मन में चूल मचती है कि पोर्टल का यूज करके सामने वाले बंदे पे रश कर देता हूँ। कभी कभी मेरे दिमाग में भी ऐसा बात आता है, लेकिन ये गलती आपको नहीं करना चाहिए। अगर आप मेरे से पूछोगे ना तो मैं ज़्यादातर टाइम पोर्टल को खुद को बचाने के लिए मैं यूज़ करता हूँ, ना कि किसी बंदे को मारने जाने के लिए मैं पोर्टल यूज़ करता हूँ। मैं पोर्टल खुद को बचाने के लिए लेके रखता हूँ। अब इस टाइम पे ना मैं आपको अपना खुद का एक पर्सनल सीक्रेट टिप आपको बताता हूँ, आपके साथ शेयर करता हूँ। अगर आप सोलो में रैंक पुश करना चाहते हो तो आपको लॉन्ग रेंज में अपना गेम प्ले अच्छा करना चाहिए। अगर आपका गेम प्ले लॉन्ग रेंज में अच्छा नहीं है तो सबसे पहले तो आप अपना लॉन्ग रेंज का गेम प्ले काफ़ी अच्छा करो, क्योंकि लॉन्ग रेंज ही एक ऐसा चीज़ है जो आपको सोलो में किल दिला सकता है, प्लस आपको थर्ड पार्टी से बचा सकता है। क्योंकि अगर आप शॉर्ट रेंज में भी जाके घुस घुस के बंदे को मार सकते हो, ऐसा मैं नहीं बोल रहा हूँ कि शॉर्ट रेंज प्लेयर जो है वो किल नहीं कर सकते। लेकिन शॉर्ट रेंज में क्या होता है, थर्ड पार्टी होने का काफ़ी ज़्यादा चांस रहता है, लेकिन लॉन्ग रेंज में वही काफ़ी ज़्यादा कम चांस रहता है थर्ड पार्टी होने का। और अगर आपने नोटिस किया होगा अभी तक ना, तो इसी ट्रिक का ही यूज़ करके, मतलब लॉन्ग रेंज फाइट का ट्रिक जो है ना, उसी को मैं यूज़ करके लास्ट वाले जोन पे, मतलब कि टॉप टेन में आने के बाद काफ़ी इजीली थर्ड पार्टी करके, चाहे जैसे भी करके चार से तीन से चार किल तो निकाल ही लेता हूँ टॉप टेन में आने के बाद। लेकिन वही अगर एक और चीज जस्ट इसका उल्टा सोच के देखो, मान के चलो मेरा गेम प्ले लॉन्ग रेंज में अच्छा नहीं रहता, मतलब कि मैं शॉर्ट रेंज में ज़्यादा किल निकालता हूँ, तो मैं ट्राई करता फिर शॉर्ट रेंज में फाइट लेने का। वैसे सिचुएशन में क्या होता, आप किसी बंदे पे रश करने के लिए जाते तो कहीं और से कोई और बंदा थर्ड पार्टी करके आपको फिनिश कर देता। मतलब दस बंदे बचे भाई, छोटे से जोन है तो बंदे तो आसपास ही रहेंगे ना। और इसी चीज का ही लास्ट वाले जोन पे टॉप टेन आने के बाद लोग जो है वेट करते रहते हैं कि कब कहाँ पर फाइट हो और मैं उन पे थर्ड पार्टी करूँ। मैं खुद तो यही सोचता हूँ और इसी तरीके से काफ़ी अच्छा मतलब काफ़ी अच्छा खासा किल भी निकाल लेता हूँ। लेकिन यही चीज़ आपको नहीं करना है कि शॉर्ट रेंज में आपको फाइट नहीं लेना है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि अगर आपका गेम प्ले लॉन्ग रेंज में काफ़ी अच्छा है तो काफ़ी इजीली आप किल वगैरह निकाल सकते हो, प्लस सोलो में अच्छा खासा प्लस वगैरह ले सकते हो और Booyah वगैरह भी कर सकते हो। बाकी यही था यार आज का वीडियो। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आपको दिल से धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, आज का ये वाला वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर से मेरे को कमेंट करके बताना।